मॉर्निंग एवरीबॉडी, मैं सभी का स्वागत करता हूं Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। आज हम लोग साउंड का 9 नंबर का लेक्चर देख रहे हैं और उसमें बहुत इंपॉर्टेंस आज टॉपिक देखने वाले हैं, क्योंकि इस टॉपिक को आपको नीट, जेईई, सीईटी हर कोई एग्जाम में ये इंपॉर्टेंस टॉपिक है भैया। ये भले इलेवेंथ में है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंस है। तो एक्चुअल में आप लोगों को जो Numericals होते हैं, वो जो न्यूमेरिकल होते हैं कौन से फार्मूले पे डिपेंड होते हैं, मैं बात करने वाला हूं। ये आपको अपैरेंट जो फ्रीक्वेंसी है वो डिपेंड होती है V plus minus V my V minus plus V into N, ठीक है। ये फार्मूला आपके लिए। अब ये जो V source and observer पता होना बहुत जरूरी है। तो ये होता है ऑब्जर्वर और ये होता है सोर्स। सोर्स समझते हो ना, मैं बात कर रहा हूं, आप सुन रहे, मैं सोर्स हुआ और आप ऑब्जर्वर है। आपके बुक्स में यही फार्मूला आपको मिलेगा यहां पे V plus minus V L, L मतलब लिसनर, सुनने वाला, तो V minus plus V S into N. तो ये है आपके लिए आज का मेन फार्मूला। इसी से कहानी आगे बढ़ने वाली थी एक्चुअल में, ठीक है। लेकिन हम लोगों को इसको अलग-अलग करते हुए पढ़ना है। मतलब कैसे, मैं आप लोगों को पहले कुछ कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखो, एक बंदा खड़ा है, बंदा बंदी जो भी बोलना है, एक गड्डी आ रही थी यहां से, ये रास्ते से गड्डी जा रही थी ऐसे, एक गड्डी जा रही है और ये गड्डी जा रही है, जूम। आपको क्या लगेगा, <clears throat> जैसे इसके पास हॉर्न है और हॉर्न बज रहा है, ठीक है ना, ये सोर्स है, साउंड का ये सोर्स है। जैसे जैसे आगे जाएगा वैसे उसको आवाज आएगी, इंक्रीज इंक्रीज मतलब इसकी जो साउंड की जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ेगी, साउंड की आवाज बढ़ेगी कि नहीं। और जैसे जैसे दूर जाओ वैसे और स्पीड कम होने वाली। तो भैया ये जो सोर्स है और ये लिसनर है आपके लैंग्वेज में, लेकिन मैं इसको ऑब्जर्वर बोलूं तो टेंशन मत लेना, ठीक है ना। तो क्या रिलेटिव मोशन है इन दोनों चीजों के अंदर, जो रिलेटिव मोशंस होगा ये हम लोगों को आज के टॉपिक में पढ़ना है, डॉपलर इफेक्ट्स। ये साइंटिस्ट का नाम है, उन्होंने ऑब्जर्वेशंस किए थे, उसको बारीकी से समझाने की कोशिश करूंगा मैं। तो यहां पे एक बार क्या करेंगे, देखो कंडीशंस क्या होगी, सोर्स को रेस्ट रखेंगे, इसको ये रखेंगे, ऑब्जर्वर अप्रोच या टुवर्ड the source, ठीक है। दूसरी बार इसको रेस्ट करेंगे, किसको, लिसनर को, और इसको यहां लेके आएंगे। एक बार ऐसी कंडीशन लेंगे, थर्ड कंडीशंस, ये दोनों एक दूसरे के तरफ आ रहे हैं या अवे जा रहे, कोई भी बात बोलो, दोनों का मतलब एक ही होगा।
समझ में आ रहा है? तो ये कंडीशंस इसमें हम लोगों को पढ़ना है Doppler Effect में। तो सबसे पहले जो कंडीशंस है उस कंडीशन को मैं आगे बढ़ाते हुए आपके सामने उसको कंडीशंस को प्रेजेंट करने जा रहा हूं। सबसे पहले आप लोगों को ये फार्मूला लर्न करना है अच्छी तरह से, और इस फार्मूले को कैसे तैयार किया जाता है मैं आपको बनाने वाला हूं, आगे बढ़ाने वाला हूं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपके बुक्स में nine point eight point nine point one, source moving and listener stationary. मतलब <clears throat> यहां पे एक बंदा खड़ा है, ये आपका बंदा खड़ा है, बंदा बंदी जो भी, ये लिसनर है आपका, ठीक है, और सोर्स यहां पे है, सोर्स एस वन यहां पे, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो दूरी होगी पहले, सबसे पहले वो डिस्टेंस डी इतनी दूरी है, और यहां पे जो भी मेरा हॉर्न होगा, जो भी, अ, इसका स्पीकर होगा, स्पीकर पकड़ो, जो भी पकड़ना है पकड़ लो यहां से, ठीक है। तो ये वेव्स आगे बढ़ाएगा ऐसे, जूम जूम, ये पहले एक क्रस्ट छोड़ देगा ऐसे, बात सही है। तो इस साउंड की जो स्पीड होगी वो वी होगी, साउंड की स्पीड we होती है। तो ये जो क्रस्ट है यहां तक पहुंचने में जो टाइम लगेगा उसको टी बोलेंगे हम लोग, टी वन, ठीक है। आप लोगों को स्पीड की डिफाइन पता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम निकालना है तो डिस्टेंस अपॉन we. समझ में आ रहा है कुछ? समझ में आ रहा है भैया? तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड, स्पीड है वी। कोई शक है? जब सोर्स एंड लिसनर दोनों एक जगह पे ऐसे बैठे वाले, ऐसे फिलहाल मैं ऐसे खड़े, ठीक है। तो यहां पे जो सोर्स है हमारा, जो गड्डी थी, गड्डी ने हॉर्न बजाया, पौ, तो ये क्रश निकल गया, तो ये लिसनर तक, ऑब्जर्वर तक पहुंचने में जो टाइम लगने वाला है वो डिस्टेंस अपॉन स्पीड है या वेलोसिटी, जो बोलना है बोल लो, सही है। बाद में धीमे धीमे क्या किया भैया, यही लिसनर अपनी ही जगह पे, देखो लिसनर कैसा है, स्टेशनरी है, लिसनर को ये रखो, ये अपना बंदा यहीं खड़ा है अपना लिसनर, चलो मतलब इसको रेस्ट को हो रेस्ट, ये रेस्ट पे खड़ा है अपना। मैंने क्या किया कि ये जो सोर्स था यहां पे, जूम यहां, ठीक है ना, यहां पे था, वो यहां से यहां तक चल के आया, यहां तक चल के आया है ना, एक टाइम पीरियड चल के आया, एक टाइम पीरियड तक चल के आया ये, अच्छी बात है सर। तो ये डिस्टेंस कितना है अपना, डी ए, वेरी गुड सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये यहां से यहां कितना चला, ये बात समझ में आ रही है, यहां से यहां कितनी दूरी चला, तो आपके पास ये फार्मूला मिलेगा यहां पे, डिस्टेंस का ही वेलोसिटी का डिस्टेंस अपॉन टाइम, किसके टी नॉट कहेंगे हम लोग, एक पीरियड चला, क्या नाम दिया हमने इसको, एक पीरियड चला। बात समझ में आ रही है ना, कितना चला, एक पीरियड, तो टी नॉट का है ये वेव्स यहां से पहुंचने में जो टाइम लगने वाला है वो टी टू कितना होगा निकालेंगे, तो टी नॉट Is equal to D by V, या डायरेक्ट मल्टीप्लाई डिस्टेंस निकालना है तो वी टी नॉट निकाल सकते हैं हम लोग। तो यहां से ये जो डिस्टेंस है चलने का वो है वी टी नॉट। बात समझ में आ रही है ना भैया? मैंने कहा है कि पहले ओरिजिनल डिस्टेंस ही है, हम कैसे जा रहे हैं? अवे फ्रॉम लिसनर, लिसनर से दूर जा रहा, देखो दूर, यहां से यहां दूर जा रहा, अप्रोच नहीं हो रहा, दूर जा रहा था। तो कितना डिस्टेंस चले हमने? We into T. बात समझ में आ रही है ना? स्पीड मतलब क्या? Distance upon time. टाइम कितना लिया? टी नॉट लिया मैंने। तो मैंने बोला डिस्टेंस कितना चले तो ये मल्टीप्लाई होगा, तो इतना चले। तो यहां से यहां तक किसी ने पूछा, चलो इसको मैं थोड़ा यहां लिखता हूं, T one is equal to D by V, समझे? ये ओरिजिनल। तो यहां से यहां तक जो चलने का जो ये है, तो डिस्टेंस और ये डिस्टेंस है वी टी नॉट। कोई शक है भैया? मेरी बातों को सहमत है सब लोग? डिस्टेंस कितना है? यस टू से ये, मतलब यहां से जो वेव निकलेगी तो यहां तक कब पहुंचेगी, कितना दूरी होगी इसकी, तो इतनी। मुझे टाइम निकालना है अभी, तो टाइम इसको टी टू मानेंगे आप। देखो इसके लिए टी वन लिखा था यहां से यहां पहुंचने में, अब यहां से यहां तक पहुंचने में जो टाइम लगेगा वो टी टू है। Source away from the listener, listener से दूर भाग रहा है, दूर, समझे? चलो तो मुझे बताओ अब ये जो वेव है ना भैया, इसको पहुंचने में ज्यादा दूरी लगेगी। ऐसा नहीं होगा कि सर अगर डबल डिस्टेंस तो जैसे कि यहां से यहां पहुंचने में एक मिनट लगता तो मैंने डबल डिस्टेंस लिया तो दो मिनट लगेगा क्या? नहीं, जितने दूर जाओगे उतने वेव आपको नहीं क्या पहुंचने में ज्यादा टाइम लगता है। मतलब ऐसा मत करना कभी सर यहां से यहां वेव पहुंचने के लिए आपको एक सेकंड लगा है तो चलो सर डबल कर दे, देखो इतना इतना डबल कर दिया तो डबल कर दिया तो इसका मतलब सर दो सेकंड लगते हैं? नहीं, हो सकता है ढाई सेकंड लगे, हो सकता है तीन सेकंड लगे। क्यों? क्योंकि भैया जितना दूर जाओगे, जैसे कि पानी में पत्थर डालो, पानी में पत्थर, पहले वाली जो है ना नजीक जहां पत्थर डाला वहां से देखो वो फास्ट, बाद में धीमे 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 पानी आराम से मूव होता है, देखा होगा ना। तो इसीलिए ये टी नॉट ऐड कर रहा हूं। अच्छी बात है सर। इसका टाइम पीरियड क्या मिलेगा ये निकालना है पहले, इसके लिए यहां से यहां तक। तो मेरे पास टाइम निकालने के लिए इसका जो टाइम होगा वो होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। Sound की स्पीड भी है, Sound की स्पीड कितनी है मेरे पास, वो v है। तो d कितना है, टोटल डिस्टेंस कितना, ये d ओनली d है क्या? नहीं, तो ये जो है ये है मेरे पास v T not.
मेरे ख्याल से ये बात समझ में आती होगी। देखो डिस्टेंस अपॉन टाइम है, लेकिन ये टोटल डिस्टेंस है सोर्स एस टू का, मतलब ये जो एस टू है यहां से यहां तक जो अंतर है वो है D plus V T naught divided by speed. Formula तो सिंपल है, देखो इस फार्मूले को गौर करना है, गौर है ना, तो डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। तो ये ऐड क्यों कर रहा हूं, मेरी बात समझ में आ रही है आपको? T D plus V T naught divided by V, ये आपके ब्रैकेट में स्क्वायर ब्रैकेट दिया तो वो निकालो। टी नॉट क्यों ऐड किया भैया? क्योंकि ये जो है ये वेव्स को टाइम लगेगा तो ऐड करना पड़ रही मुझे, बात समझो, मतलब ये नहीं होता कि डबल कर दो सर, ऐसे नहीं चलता। इनिशियली जो भी आपको ये जो वेव रीच होने में जो लगने वाला समय है वो है, मतलब आप लोग बोल सकते हैं टी नॉट है time period at which the wave are emitted, time period ये जो वेव इमिट करने में लगने वाला टाइम है, जो वेव इमिट होगी ना, टी क्या है, टाइम पीरियड जो है वेव को इमिट करने वाला टाइम है, और ये टाइम ये जो है ये है, इसलिए ऐड किया मैंने। बात समझ में आ रही? टी वन ये टी टू, समझे? कोई टेंशन है? अगर ऐसे फिफ्थ वेव्स रहे, कितने फिफ्थ क्रस्ट रहा है, मतलब जैसे कि एक है ठीक है यहां से, लेकिन फिफ्थ रहे मतलब ज्यादा वेव्स रहे, तो इसी वेव्स को कैसे लिख सकते हैं? तो उन्होंने कहा है कि आपके पास जो टाइम है वो पी प्लस वन करो, मतलब जहां जहां टी देखे वहां पे पी टी नॉट करना है। मतलब ये वेव जो इमिट हो रहा है, टी नॉट क्या है, एक बात समझ लो, टी नॉट है time period at which the wave are emitted. Time period ये जो है ना, ये टाइम पीरियड है वेव को इमिट करने में जो लगता है वो, अच्छी बात है। मतलब जहां जहां टी दिखे, जहां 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 टी है तो पी लिखो यहां पे, जहां टी नॉट दिख रहा है वहां पे ये लिखना है। कोई शक है? बढ़ना आगे भैया, चलो मैं इस चीज को मिटा रहा हूं, मुझे आगे बढ़ना है, ठीक है। इसको भी मिटा रहा हूं ताकि ये फार्मूला आपको तो याद होना ही चाहिए, ठीक है। ये फार्मूला समझ में आता होगा, मैंने पी क्यू लिखा है, ठीक है। और किसी ने कहा है कि listener detect the count P crest time interval में कर रहा है, ठीक है, टाइम इंटरवल में कर रहा है, तो बताओ कितने टाइम इंटरवल में वो डिटेक्ट कर रहा है, काउंट कर रहा है वेव्स को। तो आप लोग लिख सकते हो T P plus one minus T one, बराबर है ना। इनका दोनों का डिफरेंस निकालना पड़ेगा भैया, क्योंकि ओरिजिनल पे ये है टी, वो माइनस करना पड़ेगी, क्योंकि यहां से यहां तो हम लोगों को माइनस करना पड़ेगा ना, इस चीज में से ये चीज माइनस करना पड़ेगी। चलो तो ये क्या है मेरे पास, is equal to P T naught plus bracket में D P V T naught by V minus T one की वैल्यू है डी बाई वी। चलो इसको सॉल्व करेंगे हम लोग अभी।
ओके, ऑल इज वेल, कोई टेंशन नहीं है। अब period of waves as recorded the listener, listener जो टाइम पीरियड जो वेव्स का रिकॉर्ड कर रहा है वो निकालना है। लाइक काम करते यार आप, सिंपल सी बात है, तो उसको रिकॉर्ड किया है तो मुझे कैसे निकालना चाहिए, तो ये टाइम निकालना है इसका, तो ये T P plus one minus T one divide by P. अरे एक का निकालना है तो ऐसे ही करेंगे ना हम लोग। अरे कितने वेव्स जो इमिट हो चुके हैं, है ना, और इसका एक का काउंट करना है मुझे, एक के लिए निकालना है, तो T is equal to ये इसकी वैल्यू है P T naught plus bracket में ये है मेरे पास D plus P V T naught by V minus D by V, okay, divided by P. बात समझ में आ रही है क्या क्या कर रहा है, कैलकुलेशन समझ में आ रहे हैं, टी वन कैसे निकाला, टी टू कैसे निकाला, ये पीप के लिए, क्योंकि एक यहां पे एक ही वेव नहीं है भैया, time taken by the P plus one crest यहां से इमिट होने वाले है। ये जो साउंड है ना, ये जो साउंड यहां से ये जो है वो इमिशन चालू ही रहेगा ना साउंड का, तो ये व्यवस्था आगे बढ़ने ही वाली है। चलो तो मैं सेपरेट करता हूं उसको, ठीक है, तो T is equal to P T naught by P, separate कर रहा हूं, ठीक है ना। यहां पे इसको ऐसे ही रहने देते हैं, इसको कॉमन बाद में P V T naught by by V, है ना, और ये minus D by V divided by P. Separate देखो, इसको सेपरेट किया, इसको ऐसे ही रहने दिया, बाद में करेंगे। पी से पी कट हो गया तो यहां पे टी नॉट होगा, यहां पे देखो D by V plus P V T naught by V minus D by V, और इसका ऑलरेडी पी, ये पी इधर नहीं है, ध्यान देना है। तो टी नॉट मुझे बताओ, ये और ये माइनस हो गया, वी से वी चला गया, और मैंने कुछ गलत किया है, आई थिंक कुछ प्रिंट मिस्टेक हो गई है, क्योंकि यहां पे हम लोग जो निकाल रहे ये वी है सोर्स, हाँ सोर्स के लिए ना, यही है, ये जो है ना ये सोर्स के लिए, तो जहां जहां वी दिखे वहां सोर्स के लिए वो, तो ये कट नहीं कर सकते ना हम लोग यहां पे, तो ये सोर्स के लिए, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ये जो है सोर्स कहां से क्या है, कितना दूर गया, तो ये सोर्स। और ये जो वी है ना, ये जो वी दिख रहा है क्या आपको, ये वी कौन सी है, ये साउंड की स्पीड है, ये किसकी है, साउंड की स्पीड है। अच्छी बात है सर। चलो तो ये हो गया, बचा क्या मेरे पास अभी, तो यहां पे P V S T naught by P, P से पी मर गया, तो T is equal to T naught कुछ और भी गलत हो रहा है क्या? नहीं, ये भी एक बाकी है। तो यहाँ पे V S T naught by V. Okay, अच्छी बात है सर। और क्या कर सकते हैं? टी नॉट को कॉमन निकाल सकता हूं। आप लोग स्क्रीनशॉट निकालो ताकि मैं मिटा सकूं और आगे बढ़ना है मुझे। चलो ओके, ऑल इज वेल। चलो और कैलकुलेशंस है थोड़े। तो यहां पे T is equal to T naught को कॉमन निकाला, one plus V S by V. बात समझ, समझ में आ रही है? टी नॉट को कॉमन निकाला है मैंने। तो मुझे बताओ उसको अगर उल्टा किया जाए तो, इन्वर्स किया जाए तो क्या होगा? आपकी मर्जी से करना है तो करो, नहीं किया तो भी चलेगा, ठीक है। और इसको और भी सॉल्व कर सकता हूं ना मैं, T is equal to T naught V plus V S by V. बात समझ में आ रही है? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो वन बाई टी लिख सकता हूं, वन बाई टी नॉट, इसको सबको उल्टा करो, V by V plus V S. बात समझ में आ रही है? समझ में आ रहा है ना? उसको उल्टा कर दिया, क्यों किया? बट आपको पता होना चाहिए कि n is equal to one by T. समझे क्या? अरे फ्रीक्वेंसी का फार्मूला क्या है? Reciprocal of period is called as frequency. तो यहां पे n लिख सकता हूं, यहां पे n not लिख सकता हूं, और यहां पे v, v plus s। तो ये मुझे अगर हमारा सोर्स लिसनर से, देखो ये लिसनर है, लिसनर से अगर सोर्स पहले था यहां, यहां से चला गया मेरा यहां, तो जितना दूर जाओगे उतनी एपरेंट फ्रीक्वेंसी आपकी साउंड की कम होगी। सर क्यों बता रहे कम क्यों? क्योंकि भैया डिनोमीटर का टर्म्स बड़ा, तो यहां पे कम होगा। इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन है। अरे फ्रीक्वेंसी का और स्पीड का इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन है, लेकिन ये ऐड हो रहा है। मतलब मेरा सोर्स अगर दूर जाएगा लिसनर से, तब मेरी जो एपरेंट फ्रीक्वेंसी है वो बदलती है। मतलब Doppler Effect ने ये कहा है कि भैया समझ लो, सबसे मेन Doppler Effect का कहना है कि जो आपकी ओरिजिनल जो फ्रीक्वेंसी है उससे अलग फ्रीक्वेंसी हम लोगों को दिखाई देती है, सुनाई देती है, अलग मिलती है कैलकुलेशन पे। मतलब सोर्स कुछ और फ्रीक्वेंसी, अलग फ्रीक्वेंसी से इमिट कर रहा है, ठीक है। ये जो समझो साउंड है, मैं आवाज कर रहा हूं, अलग फ्रीक्वेंसी से बात कर रहा हूं, और सुनने वाला अलग फ्रीक्वेंसी से सुन रहा है। मैं निकाल रहा हूं ओरिजिनल मेरी फ्रीक्वेंसी कुछ और है और सुनने वाला बंदा कुछ और है। बात समझे ना, जितना दूर जाओगे उतनी साउंड की आप लोगों को जो फ्रीक्वेंसी है कम सुनाई देगी। बात समझ में आ रही है ना? ये समझ में आ रहा है। अगर यही किस्सा अगर ये नजीक जाता तो तो और बात, लेकिन लिसनर कैसा भैया, रेस्ट पे है, लिसनर रेस्ट पे है, तो हम लोग इसी फार्मूले को ऐसे लिख सकते हैं, N naught V plus V S, और यहां पे माइनस भी डाल सकते हैं। अगर आप लोग दूर जा रहे तो ये, और नजीक आ रहे तो नीचे वाला फार्मूला यूज करो। सिमिलर वे ऐसे ही प्रूफ दे सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, सेम टू सेम है। तो इस फार्मूले को नोट डाउन करें ताकि आपको समझ में आना चाहिए। सोर्स मूविंग है लेकिन लिसनर यहां पे रेस्ट पे। अब लिसनर को मूव करना है, समझे? तो चलो नोट डाउन करना है, मैं आगे बढ़ रहा हूं। 8.9.2 लिसनर अप्रोच हो रहा है किसके तरफ? सोर्स स्टेशनरी है, लेकिन आप देखो अब उल्टा कर रहे हैं हम लोग, मतलब सोर्स है यहां पे और आपका लिसनर था यहां एल वन। देखो ये रेस्ट पे है, मतलब जो साउंड जहां से माइक से आ रही है वो जो भी गड्डी गिड्डी जो पकड़ना पकड़ लो, ठीक है। ये जो निकाल रहा है वो जुम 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 ऐसे, तो इसकी स्पीड भी होगी। अब ये जो है ये अप्रोच करने की, ये टोटल डिस्टेंस दी है भैया, ये बात ध्यान रखना है। यहां से यहां तक आ गया, इसको एल टू पोजीशन बोलेंगे लिसनर की। तो कितना चला होगा ये, तो ये चला होगा वी एल इंटू टाइम के बाद डिस्टेंस की कर रहा हूं ना, तो टी, ठीक है, समझे? मतलब कितना चला ये, तो इतना चल रहा है, और टाइम टी वन का उसको लगे तो बात समझ में आ रही है ना। अरे डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो distance is equal to V into T, समझे ना। मतलब यहां से ये जो वेव पहुंच रही यहां तक, जूम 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 करके ऐसे, एक्चुअली ये तो कॉम्प्रेशन रियरफैक्शन होते हैं, निकाल रहे हैं हम लोग ऐसे वेव्स को, ठीक है ना। तो यहां से अगर पकड़ा जाए तो ये दूरी मिलेगी मुझे, डिस्टेंस में से इतना माइनस करो, क्योंकि ये टोटल 10 सेंटीमीटर में से दो गए तो 8 बाकी, तो कैसे करेंगे, D minus V L into T one. V L कौन है, वेलोसिटी ऑफ द लिसनर की है, ये साउंड की स्पीड है, ये सोर्स की स्पीड है भैया, ठीक है ना, बात को समझो अच्छी तरह से। तो ये यहां से यहां तक दूरी मिल रही है, यहां से यहां तक इतनी दूरी है। कोई शक है भैया, समझ में आ रहा है? तो टी वन अगर हम लोगों को निकालना है, ये जो टाइम ये जो चला यहां तक, तो T one is equal to distance है ये V L T one divided by V, कोई शक नहीं होना चाहिए इसमें। Time is equal to distance upon velocity, तो डिस्टेंस कितना है, क्योंकि यहां से यहां वेव जाने के लिए पहली जो कर्व जा रही है वो है उसका डिस्टेंस है ये d minus V L into T one, और इसकी जो साउंड की जो स्पीड है वो v है, वो कितनी है हमारे पास, v इतनी है। चलो इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, है ना। मैं इसको इधर ला रहा हूं v इंटू टी वन, देखो cross multiplication d V L T one, इसको इधर लाता हूं v टी वन, माइनस का प्लस होगा V L T one into D. बात समझ में आ रही है ना, ये माइनस की टर्म प्लस होगी, तो क्या कॉमन निकाल सकता, टी वन निकाल सकता हूं, बचा मेरे पास v plus V L into D. मुझे टी वन निकालना है तो d डिवाइडेड बाय, ये डिवाइड आएगा मल्टीप्लाई तो v प्लस वी एल। कोई शक है भैया, ये मिला है मुझे टाइम टी वन। अच्छी, बाद में दूसरी वेव काउंट कर रहा हूं मैं, ये पहली वेव काउंट की थी मैंने, अब दूसरी वेव को काउंट करना है। तो क्या करते हैं हम लोग यार, मैंने सिंपल बताया था आप लोगों को कि यहां पे अगर टी टू निकालना है तो टी नॉट को ऐड करना पड़ता है, ठीक है। अब उसका डिस्टेंस दूसरी वेव जाके पहुंच रही है तो प्लस डिस्टेंस, ठीक है, ये वेलोसिटी ऑफ लिसनर, और जो टाइम उसको टी टू बोलेंगे आप, उसका जो टाइम होगा उसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं, टी टू बोलेंगे, ठीक है ना, डिवाइडेड बाय वी। मतलब देखो सेम कहानी है, लेकिन यहां पे टाइम टी टू आ रहा है बस, ओके। ये दूसरी वेव काउंट करने के लिए लगने वाली है। अच्छी बात है सर, उसको अगर सॉल्व किया जाए तो बहुत अच्छा होगा, नहीं किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा सॉल्व किया तो हम लोगों को तकलीफ कम होगी, बाकी दूसरा कुछ नहीं है, मीनिंग कुछ ही नहीं है, ठीक है। तो क्या किया जाए, मैंने बोला एक काम करते हैं, इसी को हम लोग थोड़ा सा उसको शॉर्टकट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलो सॉल्व करना है इसको, फटाफट सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो इसी को सॉल्व करने के लिए एक काम करते हैं, इसको सेपरेट करके लेते हैं। देखो टी टू टी नॉट आपके बुक्स में इतना सॉल्व करके नहीं दिया, डी बाई वी, ठीक है, माइनस यहाँ पे V L T two by V, ये इधर लाया तो प्लस होगा, तो T two plus V L T two divided by V बचा है मेरे पास। इसको ऐसे लिख दो V T naught D by V, simple समझ में आ रहा है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। ये टर्म्स माइनस की प्लस हो गई इधर, टी टू को कॉमन निकालो, बचा है one plus V L by V, बात समझ में आ रही है, वी एल है लिसनर की वेलोसिटी और ये साउंड की है, तो ये रहने दो V two D divide by V. चलो तो टी टू यहां पे cross multiplication V plus V L by V, ठीक है ना, V T naught D by V.
चलो तो T2 को यहीं रहने देते हैं, V T naught plus D by V, समझे? ये इधर गया तो क्या होता, मल्टीप्लाई, लेकिन इसका इनवर्स। अरे भैया मल्टीप्लाई का ये इधर गया तो कर सकते हैं डिवाइड, लेकिन ये डिवाइड आएगा ना, लेकिन उसको डिवाइड ना करते हुए हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको उल्टा करके मल्टीप्लाई करके, मतलब ये मल्टीप्लाई तो डिवाइड आना चाहिए था, लेकिन मैंने क्या किया, उसको उल्टा कर दिया, तो v से v मर गया, तो T2 मिल रहा है मुझे पास V T naught plus D divide by V plus V L, ये T2 मिल रहा है। अच्छा, ऐसे पिथ वेव्स इमिट होने वाली है साउंड से, यहां से सोर्स से, तो मैंने बोला एक काम करते हैं, P plus one करते हैं, जहां T नॉट दिखे वहां पे P से मल्टीप्लाई करना है, मतलब यहां पे P T naught plus D divide by V plus V L। बाकी जगह पे P क्यों नहीं डाला, क्योंकि ये P जो है उतने टाइम्स है ना वो इमिट हो रही है वहां से। अच्छी बात है सर। तो एक काम करते हैं हम लोग, जैसे कि पहले इक्वेशन जैसे किया वैसे करते, T P plus one minus T one करते, कोई शक है? टी पी प्लस वन की वैल्यू मेरे पास P T naught plus D divide by V plus V L, V plus V L है। टी वन की वैल्यू क्या है मेरे पास, ये टी वन की वैल्यू पुटअप कर रहा हूं, माइनस डी, यहां पे V plus V L। अरे इसको सेपरेट किया तो ये माइनस हो सकता है, चलो पहले स्क्रीनशॉट निकालना है तो निकाल सकते हैं, मैं इसको मिटा रहा हूं और आगे भी लिखना है मुझे, ठीक है, ओके। चलो कैलकुलेशन जारी रह रहे हैं, फास्ट करना है। चलो इसको क्या करेंगे, T P plus one minus T one, ठीक है ना, कितने काउंट हो रहे हैं एक, तो यहां पे P V T naught divide by V plus V L plus, देखो ये सेपरेट कर रहा हूं इसको separate, D V plus V L minus D divided by V plus V L, तो ये मर जाएगा प्लस माइनस, बचा है मेरे पास ये, तो T P plus one minus T one की वैल्यू मेरे पास P T naught V plus V L। कोई शक है भैया, समझ में आ रहा है? ऑल इज वेल, बढ़ना आगे। चलो मुझे करना क्या है यहाँ पे, सबसे मेन एक यहाँ पे सबसे मेन बात कर रहे हैं, मुझे यहाँ पे टी निकालनी थी एक पीरियड, तो वो, वो जो इमिट कर रहा है उसका निकालना था, तो टी पी सेम पहले जैसे आपके बुक्स में जरा सा अलग दिया है, second time third time third wave आ गई तो वो करने की जरूरत नहीं है, डिवाइड बाय पी। चलो वैल्यू तो पता है, therefore T is equal to देखो P V T naught divide by V plus V L. सही है भैया, यही वैल्यू है मेरे पास, ऑल इज वेल, बढ़ना आगे। चलो तो डिवाइडेड बाय पी, ये पी देखो ये इसकी वैल्यू डाली थी, पी से पी मर गया, बचा है मेरे पास T is equal to T naught V, इसको ब्रैकेट कर रहा हूं जानबूझकर, इसको इन्वर्स कर दूं क्योंकि इन्वर्स क्या होता है, फ्रीक्वेंसी, मुझे फ्रीक्वेंसी निकालनी, one by T, one by T naught V, V plus V L. चलो इसको क्या बोलते हैं, एन, इसको N naught V plus V L. अच्छी बात है, ये फार्मूला मिल रहा है हम लोगों को यहां पे, ठीक है ना। तो यहां पे कुछ गलत हो रहा है, उल्टा करना पड़ेगा इसको भी, सॉरी इसको भी उल्टा नहीं किया ना मैंने, उल्टा नहीं किया भैया, सबको उल्टा कर दो, one by T, one by T naught, हाँ इसको V plus V L, इसको भी इन्वर्स करना पड़ेगा ना। इसको एन कहते फ्रीक्वेंसी, ये एन नॉट है, ये अपरेंट फ्रीक्वेंसी, और ये ऑब्जर्वर की जो भी फ्रीक्वेंसी होगी वो है V plus V L by V. बात समझ में आ रही भैया? मतलब अब क्या कंडीशन है कि ये सोर्स के पास ये जो लिसनर था एल वन यहां से यहां आ गया, नजीक आ रहा है, नजीक आ रहा मतलब मेरी जो अपरेंट फ्रीक्वेंसी वो बढ़ेगी, मुझे ज्यादा आवाज सुनाई देगी, साउंड की इंटेंसिटी बढ़ेगी, साउंड की एनर्जी बढ़ेगी, मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। बढ़ना मतलब न्यूमरेटर ऐड हो रहा है। देखो यहां पे डिनोमिनेटर ऐड हो रहा था क्योंकि अवे जा रहे थे, तो डिनोमिनेटर बड़ा मतलब ये वैल्यू छोटी, अब न्यूमरेटर बड़ा मतलब ये वैल्यू ज्यादा, समझे? ये चीजें आपको आना चाहिए थी इस कैलकुलेशन के दौरान, आपकी बुक्स में एक्सप्लेन नहीं किया। Both source and listener are moving रहे तो कौन सा फार्मूला यूज करते हैं आप लोग, डाउन यहां पे नोट डाउन कर सकते हो, दिखाई तो दे रहा भैया। चलो मैं आगे बढ़ रहा हूं, बहुत सिंपल सी कहानी है, आप फार्मूला बहुत सिंपल लिख के देने वाला हूं मैं, ठीक है। आपने देखा जो फार्मूला, उसके तरफ से थोड़ा सा मैं यहां पे डिस्कशन करने जा रहा हूं। देखो आप क्या बोलने वाला हूं, यहां पे n is equal to N naught, यहां पे V plus V L V। बात समझ में आ रही है? ये किसके लिए भैया? जब सोर्स रेस्ट पे था, क्या सोर्स आ रहा था पहली कंडीशन में, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, पहले जो था, हाँ सोर्स वेरिएबल था, अब लिसनर वेरिएबल है, जो वेरिएबल होगा उस टर्म में वो डालना है। कौन वेरिएबल था? सोर्स। यहां पे एल मतलब लिसनर वेरिएबल था। मैं जनरल फार्मूला लिख के दे रहा हूं आपको, देखो n is equal to N naught V plus V, V minus V। चलो ठीक है, कोई टेंशन है? मैं जनरल फार्मूला लिख के दे रहा हूं, यहां पे लिखना है लिसनर और यहां पे कौन सा सोर्स।
लिसनर सोर्स, लिसनर ऊपर ही है देखो उस फार्मूले में, इस फार्मूले से अब देखो ये, ये दोनों एक दूसरे के तरफ आ रहे, सोर्स और ऑब्जर्वर अप्रोच ईच अदर। यहां पे काम करना है एक प्लस माइनस माइनस प्लस, जो ऊपर साइन है वो नीचे उल्टी करनी है। और अल्फाबेटिकली A B C D E F G H I J K L M N O P तो आता है ना, तो एल पहले आता है बाद में एस आता है ना, तो एल ऊपर लिखो बाद में एस लिखो, सिंपल आइडिया है। ये है अपेरेंट फ्रीक्वेंसी, ए बी लिखा तो चलेगा बेस, मतलब ये फ्रीक्वेंसी किस साउंड मुझे सुनाई देती है। बताओ बताओ, चलो कैसे कैसे सर कैसे बताओ। इससे ही ये जनरल फार्मूले से बाकी फार्मूले सब कुछ आते हैं। ये है ऊपर के साइन, अपर साइन यूज किए तो ये टुवर्ड के लिए होते हैं, अगर माइनस प्लस ये साइन किए ये अवे है ना, अवे के लिए, ये टुवर्ड या अप्रोच बोलो। कुछ लोग बोलेंगे सर हमारे बुक्स में है अप्रोच, लिखो कोई प्रॉब्लम नहीं, कर दूं एक जनरल फार्मूला। देखो हम लोग यहां पे कर रहे N naught V plus V L V minus V S. बताओ सर इससे देखो आपको लग रहा है ना ये टूवर्ड आ रही है नहीं, टूवर्ड आ रही है तो मुझे बताओ साउंड की फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी कम होगी, नजीक आ रही, मतलब एक ट्रेन है, ट्रेन मेरे तरफ आ रही है और मैं इधर से भाग रहा हूं, समझे? मतलब क्या होगा, साउंड की इंटेंसिटी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी भैया, मतलब डिनोमिनेटर छोटा होना चाहिए, न्यूमरेटर बड़ा। अरे इसका आंसर बड़ा आएगा कि नहीं? अरे किसी ने कहा है कि चलो 10 प्लस 10 करो सर और 10 माइनस 5 करो, तो इसका ओवरऑल आंसर देखो बोला इसका 20 बाय 5 4 आएगा, आएगा कि नहीं? अगर किसी ने बोला सर इसको माइनस करो इसको प्लस करो, आंसर छोटा मिलेगा। ए यार सिंपल सी बात है यार। तो टुवर्ड के लिए ये हमेशा, लेकिन दोनों एक दूसरे की तरफ, कोई स्टेशनरी नहीं है, दोनों एक दूसरे के तरफ की बात कर रहा हूं। अगर अवे जा रहे मतलब मुझे कम करनी वैल्यू, तो इसको माइनस करो इसको प्लस करो यार। अरे आपको ये जितना छोटा उतना ये बड़ा, उतना बड़ा न्यूमरेटर उतनी वैल्यू बड़ी। मुझे इसको बड़ा करना है ना, अप्रोच मतलब इंटेंसिटी फ्रीक्वेंसी की बढ़नी चाहिए, फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए, अप्रोच कर रहा हूं। अब दूर जा रहा हूं तो क्या साइन दोगे बताओ? आप लोग साइन दे सकते हैं V minus V L V plus V S. क्यों भैया? मुझे कम आंसर लाना है, मतलब दूर जा रही ट्रेन जा रही इधर, मैं जा रहा हूं इधर, ट्रेन मेरे पीछे, मैं इधर भाग रहा हूं, समझे? क्या होगा? सिंपल सी बात है, श्योर ही आपकी फ्रीक्वेंसी कम होगी। कम मतलब ये कम होना चाहिए और ये ज्यादा होना चाहिए, ये ज्यादा हुआ तो इसका रेशियो ओवरऑल कम होता है, समझे? इसी को भैया एक बार ये होगी ये कंडीशन, और एक कंडीशन क्या हो सकती है कि सर सोर्स रेस्ट पे है, टूवर्ड आ रहा है, सोर्स रेस्ट पे है, लिसनर नजीक आ रहा है, लिसनर मतलब सुनने वाला। क्या होगा इसी फार्मूले को देखो ये नहीं, अब टूवर्ड के लिए ये फार्मूला है, मतलब लिसनर सोर्स के पास जा रहा, सोर्स वही खड़ा है। चलो तो इस फार्मूले को उठाओ फिर, तो एनओ यहां पे V plus V L divide by V। Toward है ना भैया, टूवर्ड मतलब एडिशन हो रही है, ये फैक्टर कम है, ऑब्वियसली फायदा होगा, मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, ठीक है। वही अवे के लिए देखो, मतलब सोर्स वही है, मैं सोर्स से दूर भाग रहा हूं, समझे ना, तो क्या होगा, तो V minus V L by V, बस ये फार्मूला उठा। जब टूवर्ड वर्ड आ जाए, टूवर्ड और अवे आ जाए, अब ये वी एस जीरो है तो बस इसके अंदर V S V S zero डालो, हो गया खत्म किस्सा। नेक्स्ट, अब लिसनर को जीरो करो, टूवर्ड बोला मैं सोर्स लिसनर के तरफ जा रहा है, भाग रहा है भैया, फार्मूला टूवर्ड और अवे के लिए यही फार्मूला है, समझे ना। ओनली एल के जगह पे जीरो डालना है, देखो N A is equal to N O V V minus V S. मुझे बताओ फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी या घटेगी? बढ़ेगी, डिनोमिनेटर छोटा है ना तो बढ़ेगी, अपरेंट फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। नेक्स्ट अवे जा रहे हैं, अपरेंट फ्रीक्वेंसी देखो आप V divide by V plus V S, घटना है तो डिनोमिनेटर छोटा करो, ये वैल्यू घटेगी। बस इतने कंडीशन बन सकते हैं यार, दूसरा कुछ नहीं है। इसके ऊपर आपको एक फार्मूला जनरल याद रखना है, बस दुआ में याद रखना, बहुत भला हो जाएगा आपका। इसी से आपको एमएचटी, सीईटी या नीट या जेईई कहीं पे भी कोई भी बुक्स उठाओ, अगर ये फार्मूला नहीं मिला तो चैलेंज के साथ बताऊंगा मैं आपको, हंड्रेड परसेंट मिलेगा आपको, ठीक है। तो इसी को आपको अच्छी तरह से करना है। स्क्रीनशॉट निकालना है तो निकाल सकते हैं भैया, जल्दी जल्दी निकालिए जल्दी से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस Doppler Effect समझ में आ गया, रिलेटिव मोशन है सोर्स एंड साउंड का, और जो एपेरेंट फ्रीक्वेंसी है उसको हम लोग मेजर करते हैं। और ये डॉपलर नाम के जो साइंटिस्ट है, फिजिशियन थे, उन्होंने बताया था हम लोगों को कौन सी relative motion source and sound. Actual frequency हम लोगों को सुनाई नहीं देती, कौन सी सुनाई देती? एपेरेंट फ्रीक्वेंसी, और ये रिलेटिव मोशंस के कारण होता है। तो यही था भैया Doppler Effect. इसका उपयोग हम लोग यूज बहुत सारे सोनोग्राफी निकालते हैं, पता है ना आपको बच्चे की क्या कंडीशन है क्या नहीं है, बहुत सारी बात कहानी है, है ना। एप्लीकेशन एप्लीकेशन बहुत सारे आप लोग पढ़ सकते हैं, एप्लीकेशन ऑफ Doppler Effect डालो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। साउंड से हम लोग किसी की, अ, डेप्थ भी गिन सकते हैं, बहुत सारी चीजें गिन सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को मेरे तरफ से पढ़ाई करने के लिए best luck and thanks for watching this video.